Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो गाइस कैसे हो आप सब? तो मैं एक मैच होने वाला है गाइस एफए कप लीग का, चेल्सी वर्सेस शेफील्ड यूनाइटेड के बीच दो घंटे बावन मिनट के बाद। इन दोनों टीम्स के बीच पहले भी एक मैच हुआ था गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगा, जो कि प्रीमियर लीग में खेला गया था, बट अब ये मैच सेम टीम्स के बीच खेला जाएगा एफए कप लीग में। तो काफ़ी अंतर है, मतलब लीग लीग का अंतर है, वैसे मोस्टली प्लेयर्स तो सेम ही है गाइस। तो बात करूँ इस मैच की, आपको फाइनल टीम में आप कोशिश करूँगा अपने टेलीग्राम चैनल में देने की, वो मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस। तो ये है मेरा गाइस टेलीग्राम चैनल, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल चुका हूँ, आपने कुछ भी नहीं करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, लिंक पे क्लिक करना है गाइस, एंड आप ऑटोमेटिकली ज्वाइन हो जाएंगे। और काफ़ी लोगों से मैं बात, मैं आपको हर वीडियो में बोल रहा हूँ कि आप किसी अनदर ग्रुप में, अगर मेरे नाम के किसी अनदर फेक ग्रुप में जुड़े हो तो निकल जाओ, क्योंकि यही मेरा ओरिजिनल ग्रुप है जिसके अंदर 4.2 के मेंबर्स हैं गाइस। इसलिए मैं बार बार कैसे बोल सकता हूँ, मतलब मैं हर वीडियो में बोल बोल के थक गया हूँ कि आप अनदर ग्रुप में जब आपको टीम ही नहीं मिल रही दूसरे ग्रुप में मेरे नाम के, तो वो मेरा ग्रुप कैसे हो सकता है। यही कह रहा हूँ कि ये मेरा ग्रुप है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ये है ओरिजिनल ग्रुप गाइज, आप कंफ्यूज मत हो, आपके कारण मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूँ। तो यही आपने लिंक डिस्क्रिप्शन में उस पर क्लिक कर देना, ऑटोमेटिकली ज्वाइन हो जाओगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे, बात करते हैं मैच की, बाकी बातें बाद में करेंगे। तो चेल्सी वर्सेस शेफील्ड यूनाइटेड के बीच मैच होने वाला है। देखो एफए कप लीग है, काफ़ी नए प्लेयर्स को मौका दिया जाता है इस कप, इस लीग में। इसमें ना बड़े बड़े प्लेयर्स नहीं खेलते, इसमें छोटे प्लेयर्स को मौका मिलता है। ये कोई प्रॉब्लम आई है guys, I think internet issue. चलो बात करें गोल कीपर की, तो यहाँ से लूँगा फर्स्ट प्लेयर ए रैम्सडेल। तो एरोन रैम्सडेल के बारे में आप जानते ही हैं कि ये कैसा गोल कीपर है। एक्चुअली आपको मैं एक सही सी बात बताऊं, क्या पता आज का मैच ये ना भी खेले, क्योंकि इसमें बड़े प्लेयर्स को मौका नहीं मिलता। क्योंकि प्रीमियर लीग, प्रीमियर लीग में जो एक गोल कीपिंग करता था वो था ई मैंडी, जो कि है चेल्सी टीम का, और इस लीग में करता है के एरिज। बट एरिज की जगह आपको पता ही है कि हम रैम्सडेल को ट्राई कर रहे हैं, because I am taking literally risk. आप रिस्क मान लो या जो मर्जी मानो, बट एक तरह रिस्क ही है, बट अच्छा रिस्क है, मतलब ऐसा नहीं कि फालतू ले रहा हूँ, मतलब फ़ायदेमंद है। आगे से बात करूँ गाइस डिफेंडर की, तो एम एलोंशो को तो हर लीग में मौका मिलता है, और जो मर्जी लीग में खेले बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देता है। पिछले मैच में इन्होंने खेला था बी ए आर के खिलाफ, वो भी मतलब बी ए आर भी तगड़ी टीम है, उनके पास भी मैसी वगैरह हैं, तो पर ये टीम ज़्यादा तगड़ी है, मतलब चेल्सी तो बिल्कुल हटके हो गई अब। आगे से बात करूँ जेम्स की, तो रीस जेम्स को मैं यहाँ से लेने वाला हूँ। रीस जेम्स को पिछले मैच के अंदर इन्होंने क्या किया कि एज अ सब्स्टिट्यूट इन्होंने भेज दिया पैंतालीस हाफ टाइम के बाद, और ये बंदा आते ही असिस्ट भी कर गया। और जिस बंदे ने असिस्ट की थी, मतलब इसने जब असिस्ट की तो वो देखने वाली असिस्ट थी, मतलब मेरे को उम्मीद नहीं थी कि ये बंदा गोल तक बॉल को लेके जा पाएगा, सच्ची में यार। मतलब देखो मेरे को ये तो खेल भी नहीं रहा था, पर उम्मीद तो बिल्कुल भी नहीं थी, पर आज कर रहा हूँ इससे मैं कुछ एक्सपेक्टेशन। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की गाइज, ये प्लेयर है जिसका नाम है एंड्रियस। एंड्रियस को मत छोड़ना, इसका ड्रीम टीम में पिछली बार नाम रहा था, मीन्स इसका जीएल में मेन रोल था, बिना कुछ करे भी अच्छा रोल निभाया। तो मैं तो आपको ये राय दूंगा कि प्लेयर तो यार देखो सही लगा मेरे को ये। और आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की, जिसका नाम है के जोमा, और कर्ट जोमा को तो बिल्कुल भी मत ड्रॉप करने की सोचना, क्योंकि प्रीमियर लीग में भी मैंने इस बंदे का दौर देखा कि ये इतना डेंजरस खेलता है कि एक बार सोचने को मजबूर हो जाओगे कि इसने किया क्या सही में।
आगे चलते दोस्तों बात करें मिडफील्डर सेक्शन में, तो मिडफील्डर सेक्शन में काफ़ी बदलाव रहेगा, जैसे कि माउंट नहीं खेलेगा और एक बड़ा प्लेयर टी वर्नर नहीं खेल रहा, तो इसलिए हम यहाँ से थोड़ा हल्के प्लेयर्स लेंगे, जैसे कि सी हडसन अडोई। सी हडसन अडोई खेलेगा आज के मैच में front side, but front side का मतलब ये नहीं कि ये गोल्स कर सके। इसके लिटरली इसका गोल रेशियो बहुत कम है, शुरुआती तौर में सही था बट अब इसका गोल रेशियो 90% क्या बात, मतलब 90% है ही नहीं, सिर्फ 10%। और आगे से बात करूँ एच जी एच की, जी एच को ज़्यादा मौका नहीं मिलता, इसलिए जी एच का एक बेस नहीं बन पा रहा। ये कभी उसको सब्स्टिट्यूट खिलवाते हैं, कभी उसको प्ले में लाते हैं तो 45 मिनट बाद भेज देते हैं, वो चीज़ जमती नहीं है। वह अगर इसको लगातार खिलाए ना तो जी एच एक बहुत बहुत बढ़िया प्लेयर है, मतलब एक मैच के अंदर इसके अंदर 3 गोल करने की क्षमता है, बट मौका दें तब ना। और आगे से बात करूँगा इस नेक्स्ट प्लेयर की जिसका नाम है जे लंडस्टैन, तो इस ये बंदे की परफॉर्मेंस काफ़ी बड़ी बड़ी टीम्स के खिलाफ सही रही, बट इनकी टीम बहुत लो है, शेफील्ड यूनाइटेड टीम खास है ही नहीं बिल्कुल भी, मैं लिटरली आपको बता रहा हूँ, प्रीमियर लीग में भी मैंने देखा था बिल्कुल जोर नहीं है। तो चलते दोस्तों आगे की ओर, तो बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, टी वर्नर नहीं खेल रहा था पिछला मैच, तो इसकी जगह लेंगे टी अब्राहिम को। Abraham is very experience player और अब्राहिम को पिछले मैच में इसने बढ़िया गोल भी किया था। और इब्राहिम जो प्लेयर आप देख रहे हैं इसका एक्सपीरियंस बहुत तगड़ा है प्रीमियर लीग में भी और इस लीग में भी, इसलिए ये प्लेयर तो आप बिना डरे ले लो। और आगे से बात करूँ डी मैकडोल्ड्रिक की, डी मैकगोल्ड्रिक एक नॉर्मल प्लेयर है, आज शायद इसको मौका ना देकर एक नए प्लेयर को वापसी कराएं, जैसे कि ओ मैकब्रूनी को वापसी करानी चाहिए इनको। और बी शार्प अपनी टीम का पेनल्टी टेकर रह चुका है, इनके हिसाब से तगड़ा है बट बिल्कुल मतलब खास नहीं है। तो चलते हैं दोस्तों आगे, बात करूँ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा Ibrahim and vice captain Z H. मुझे जी एच पे हर मैच में भरोसा रहता है, बट चलना ना चलना डिपेंड करता है मौके पे, चांस। तो मिलता हूँ गाइस अगली वीडियो में, बाय बाय, अपना ध्यान रखें। और हो सका तो टीम पोस्ट करूँगा, बट मेरी सारी टीम्स प्राइम में ही आती हैं, कोशिश करूँगा मैं देने की, बट अभी आप इन्वेस्ट मत ही करना, अगर करना भी है तो आप इस टीम से करना जो आपको दिख रही है गाइस। मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।